कहता है रेजिस्टेंस ऑफ ammeter. हम लोग पास ammeter है प्यारे बच्चों, उसकी रेजिस्टेंस 13 ओम दी हुई है एंड इस करंट 100 एम्पियर, मतलब फुल, मतलब जो उसकी ammeter की जो रेंज है, जो रीडिंग है वो 100 एम्पियर तक रीड करता है। चलो एडिशनल शंट उस ammeter में हमने कनेक्ट किया जिससे उसकी जो है आ, रेंज है वो बढ़ गई, 100 एम्पियर से अब 750 तक रीड कर रहा है। तो हमें उसकी शंट की वैल्यू निकालनी है। तो ये देखो ammeter होता क्या है कि अगर एक गैल्वेनोमीटर है, अगर उससे मैं लो रेजिस्टेंस पैरेलल में कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है, तो ये पूरा जो डिवाइस है, दैट डिवाइस, ये पूरा का पूरा ये डिवाइस, ये dot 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 dot, ये पूरा डिवाइस ये ammeter की तरह काम करता है, ammeter की तरह काम करता है। और इसकी जो रीडिंग है, यहाँ से जो करंट आ रही है वो एक्चुअली 100 एम्पियर है इस डिवाइस की। मतलब मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, ये पूरा डिवाइस एक ammeter की तरह लग गया और इसमें 100 एम्पियर करंट रीड कर सकता है। और इस ammeter के पूरा इस शंट कॉयल इन सब का रेजिस्टेंस मिला के, मतलब दिस ammeter की रेजिस्टेंस ये 13 ओम दिया हुआ है और ये जो है ये 100 एम्पियर रीड कर रहा कुछ ऐसा। तो ये पूरा डिवाइस, ये वाला पूरा ammeter है, इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, ऐसे भी बना सकता हूँ। तो जब मैं इसको कहीं सर्किट में लगाऊंगा, ammeter को सीरीज में लगाया जाता है, तो मैं 100 एम्पियर तक रीडिंग मुझे मिल सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अब इस ammeter में, इसमें मैं एक अलग से यहाँ पर एक शंट कनेक्ट कर दिया और मान लिया मैं उसको x, तो इस x की वजह से इसकी रीडिंग जो है और ज़्यादा बढ़ जाती है और वो रीडिंग और ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से हमें उस शंट की वैल्यू कनेक्ट करनी है। तो इस ammeter में एक और रेजिस्टेंस कनेक्ट करो, ऑब्वियसली रेजिस्टेंस पैरेलल में ही कनेक्ट करेंगे। तो ये ये ammeter है, इसमें मैं एक अलग से रेजिस्टेंस कैलकुलेट करंट कर ऐड कर रहा हूँ पैरेलल में, तो एक अलग से रेजिस्टेंस X ऐड कर दिया जिसकी वैल्यू हमें चाहिए। और ये ammeter की रेजिस्टेंस 13 ओम पहले से थी और ये मैक्सिमम 100 एम्पियर तक रीड कर सकता था, ठीक है। लेकिन ये यहाँ से अब इस पूरे, ये जो नया ammeter बना, ये जो पूरा डॉट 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 डॉट, ये जो पूरा बना नया, इसकी जो रीडिंग है ये 750 है, मतलब यहाँ से 750 एम्पियर करंट यहाँ से जा सकता है, तो जाके ये पूरा मतलब रीड कर रहा है, नया ammeter बन गया। तो यहाँ से अगर इसमें यहाँ से आएगा 750 एम्पियर, तो इसमें तो 100 जाएगी, इसकी तो रीडिंग पहले से ही 100 थी, तो यहाँ कितनी जाएगी, इसमें 650 एम्पियर इसमें चला जाएगा। तो अब मुझे x की अगर वैल्यू निकालनी है तो 0.1 और 0.2, ये जो 0.1 और 0.2 के जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो इस रेजिस्टेंस और इस रेजिस्टेंस का इक्वल होगा, तो इक्वेट कर देता हूँ। तो 100 मल्टीप्लाइड बाई thirteen must be equal to seven hundred fifty multiplied by x, और x एक नया से जो अननोन एड किए थे उसकी वैल्यू है। तो चलो, तो यहाँ से हम काट लेते हैं, ये जीरो ने जीरो को काट दिया और ये फाइव टाइम्स कट जाएगा और ये आ जाएगा टू। एक्स की वैल्यू जो है नया रेजिस्टेंस जो कैलकुलेट किए वो टू ओम का होगा प्यारे बच्चों, दैट इज फर्स्ट ऑप्शन सही है।